हेल्दी डाइट लेने के पीछे की अहम वजह है हमारी बॉडी में vitamin और मिनरल्स की सही क्वांटिटी बनी रहे। लेकिन आजकल जंक फूड के चलते हम अपना पेट तो भर लेते हैं, लेकिन अपनी बॉडी के लिए रिक्वायर्ड मिनरल्स और vitamins को नहीं ले पाते। शुरुआत में तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन धीरे धीरे हमें बॉडी में कुछ ऐसे चेंजेस या यूं कहूँ कि हम लॉन्ग टर्म बीमारियों के शिकार हो जाते हैं। तो कैसे पता चले कि हमारी बॉडी में vitamins की कमी है और कैसे इन्हें ठीक किया जाए, ये सब हम आपको बताएंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कृतिका और आप देख रहे हैं Janbhawna Times. Vitamins का हमारे शरीर के लिए काफ़ी अहम रोल होता है। किसी भी vitamin की कमी सेहत पर बुरा असर डाल सकती है। इसी तरह vitamin b12 की कमी भी कई तरह की समस्याएं कर सकती है। पहले ये जानते हैं कि हमें कैसा पता चलेगा कि हमारी बॉडी में B12 की कमी है या नहीं। इसको कुछ ऐसे समझें। दरअसल vitamin b12 की कमी होने पर बॉडी में ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्टेशन के लिए सफिशिएंट रेड ब्लड सेल्स नहीं होते हैं, जिसकी वजह से कमजोरी होने लगती है और थकान लगने लगती है। Due to the deficiency of this vitamin the skin start to grow, यानी vitamin b12 कम हो तो सिर दर्द की समस्या भी हो जाती है। इसके लिए ब्लड टेस्ट करवाना पड़ता है। पेट से जुड़ी प्रॉब्लम्स जैसे कि diarrhoea, constipation, bloating vitamin B12 की कमी से ही होते हैं। शरीर में vitamin b12 की कमी है तो बिना किसी कारण ही मूड लो रहता है। इसको ठीक करने का एक ही तरीका है, प्रॉपर डाइट लें और जंक फूड का सेवन कम करें। वहीं vitamin b12 की कमी को हल्के में नहीं लेना चाहिए, इससे मेमोरी कमज़ोर हो सकती है। क्योंकि vitamin b12 conservative health से जुड़ा है, इसलिए मेमोरी लॉस की प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपके पैरों में अक्सर झुनझुनी चढ़ती है तो समझ जाइए कि शरीर में vitamin b12 की कमी है। इससे परेशानी हो सकती है, इससे चलने में भी परेशानी हो सकती है। vitamin b12 की कमी से इम्यून सिस्टम पेट में हेल्दी सेल्स पर अटैक करते हैं और पेट के कैंसर का रिस्क बढ़ जाता है। कई रिसर्च के मुताबिक vitamin b12 की कमी से गैस्ट्रिक कैंसर का खतरा भी बढ़ जाता है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो, हमें आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और भी ऐसी वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़े रहिए Janbhawna Times के साथ। नमस्कार।